अब हम बच्छो आगे मूब आन करते हैं इन केस अब फ्लुक्ट्वेटिंग कापिटल, इंट्रेस्ट अन कापिटल कैसे कापिटल? रूल ये कहता है कि इंट्रेस्ट अन कापिटल will always be calculated on the opening balances of capital. साल के शुरू में तुमारा जितना, because साल भर में इतना fluctuate करता है, कभी salary add हो रही है, कभी interest add हो रहा है, कभी drawings minus हो रही है, कभी loss minus हो रहा है, कभी profit add हो रहा है, इतना fluctuate करता है कि वो बहुत ही complicated से situation create कर देता है. तो हमने rule बनाया हुआ है, कि अगर हमारे capital fluctuating है, तो interest on capital सिर्फ opening balance पर ही calculate किया जालेगा, only opening balance पर है. So, it's very simple now, अगर question में opening capital given है, सीधा interest calculate कर तो कोई product method नहीं कुछ है, नेकिन अगर opening capital नहीं given, और closing capital given है, तो opening capital calculate कर लेते हैं, और ये 11th वाला इवे है, अगर आपको थोड़ा सा भी ध्यान हो, बढ़ फिर भी मैं दुबार अप्टा रहा हूँ आपको. Closing balance of capital से हम उल्टा चल पड़ते हैं opening के तरफ. उल्टा चल लेंगा मतलब जिन चीदों को पहले less किया होगा, अब उनको add कर देंगे, और profit का share हमने पहले add किया होगा, उसको less कर देंगा, रिवर्स चल रहा हूँ बच्चों होगा, जिसको पहले add किया है, उसको less किया है, add कर दूँगा, तो में पस opening balance of capital आजएगा, और इस opening balance of capital पे जो भी आप मुझे percentage दोगे, वो interest calculate होजएगे, So, so simple, fluctuating a case में opening, opening given है, तो good, नहीं तो closing से, opening cut, ठीक, done.